दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि Aadhaar Card पर loan के लिए हमें कैसे ऑनलाइन अप्लाई करना है। कई बार हमें अकस्मात पैसों की जरूरत पड़ जाती है, तो उस केस में आप किसी के आगे हाथ फैलाए बिना ऑनलाइन ही अप्लाई करके आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही loan को ले सकते हो। कई सारे लोगों को यकीन नहीं होगा, लेकिन यहाँ पर मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो आप सभी को प्ले स्टोर पे आना है और यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन मिल जाएगी, branch personal cash loan app. आपको इसी एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। एप्लीकेशन को आप फर्स्ट टाइम ओपन करोगे तो यहाँ पर लैंग्वेज को सेलेक्ट करोगे, then continue के ऑप्शन पे क्लिक करोगे। अब आप सभी के सामने दो ऑप्शन आएंगे, जिसमें कि अगर आप एग्जिस्टिंग यूजर हो तो साइन इन करोगे, नहीं तो आप सभी को यहाँ पर I am new to branch इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। रजिस्टर करने के भी यहाँ पर दो ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें कि इंडिया सबसे पहले कंट्री आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में रजिस्टर विद मोबाइल फोन वाला जो ऑप्शन है, इसी ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर हमें अपना जो मोबाइल नंबर है वो फिल कर लेना है। Then register new account के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब हमारे मोबाइल फोन पर एक ओटीपी रिसीव होगा, जिस ओटीपी को हमें यहाँ पर फिल करना है। Then यहाँ पर वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो इतना करते ही हम एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन हो चुके हैं। अब यहाँ पर loan के लिए हम ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखोगे कि चालीस हजार रुपए तक के जो loan है वो आपको ऑनलाइन ही अप्रूवल के अंदर मिल जाते हैं। तो इमरजेंसी में अगर आपको कभी भी पैसे की जरूरत पड़ जाए तो ये काफी अच्छी एप्लीकेशन है। ऑनलाइन ही आप सभी के बैंक खाते में जो पैसे हैं वो ट्रांसफर कर दिए जाते हैं। एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन होने के बाद में यहाँ पर loan के लिए अप्लाई करने के लिए सबसे पहले तो हमें अपने प्रोफाइल के सेक्शन में आना है। यहाँ पर हमें अपनी जो डिटेल्स हैं वो प्रोफाइल एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करके अपडेट कर लेना है, जिसमें कि हम अपना जो फुल नेम है यहाँ पर फिल करेंगे, अपनी डेट ऑफ बर्थ, इसी के साथ में अपना जो पैन नंबर है वो हमें यहाँ पर फिल करना होगा। मेल फीमेल जो भी जेंडर होगा उसको भी हमें यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। Then आप यहाँ पर अपना कंप्लीट एड्रेस जो कि आपके Aadhaar Card पर है कुछ उस तरीके से ही आप सभी को यहाँ पर फिल कर लेना है। एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ किस तरीके से आपको एड्रेस को फिल करना है। और यहाँ पर आप सभी को अपना जो पिन कोड है वो फिल करना है, स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में आप सभी को अपनी जो ईमेल एड्रेस है यहाँ पर आपको फिल कर देना है और सेव के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब सेव करने के बाद में यहाँ पर आपको loan को अप्लाई करने के लिए यहाँ पर अप्लाई नाउ का जो ऑप्शन दिया गया है इसी ऑप्शन पे क्लिक करना है। और यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया था कि पचास हजार रुपए तक का जो loan है वो ऑनलाइन अप्लाई करके आप पा सकते हो। तो यहाँ पर हमें स्टार्ट your loan application के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर कुछ परमिशन को हमें अलाउ करने की जरूरत होगी, तो यहाँ पर आपको सारी ही परमिशन को अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर सारी ही परमिशन को हमें अलाउ करना होगा, जिससे कि हम loan की जो एप्लीकेशन है उसको हम फिल कर पाएं।
इसके बाद में आप सभी से यहाँ पर आइडेंटिटी टाइप पूछा जाता है, जिसमें कि आप क्लिक करोगे। यहाँ पर इन दोनों में से कोई भी एक डॉक्यूमेंट दे करके इनके माध्यम से आप loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो आधार सबसे आसान है, हम आधार को ही सेलेक्ट करेंगे और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हमारा जो आधार कार्ड है उसको हमें आप देखोगे कि एग्जाम्पल दिया गया है, कुछ इस तरीके से फोटो को कैप्चर करके यानी कि यहाँ पर अपलोड करना होगा और इसी के साथ में हमें अपनी जो सेल्फी है वो भी अपलोड करनी होगी। तो हम यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे और यहाँ पर हमारा जो कैमरा है वो देखोगे कि ओपन हो चुका है और आधार कार्ड हमें कुछ फ्रंट कॉपी इस तरीके से यहाँ पर स्कैन कर लेना है। ध्यान रखना है कि यहाँ पर अच्छे तरीके से आपका जो आधार कार्ड है वो रीड हो, देखने में सारी डिटेल पढ़ने में आ सकती हूँ और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो अब जैसे कि यहाँ पर सेल्फी को अपलोड करने के लिए बोला गया था, तो आप देखोगे कि यहाँ पर आप फोटो को कैप्चर करने के लिए भी बॉक्स आ चुका है, जिसमें कि आप सभी को इस बॉक्स में सेंटर में अपना चेहरा रखना है और कुछ इस तरीके से अपनी जो फोटो है वो कैप्चर करना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब इतना करने के बाद में अगला जो पेज आता है वो है आपकी इनकम डिटेल्स का, जिसमें कि करंट इनकम टाइप के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो या फिर सैलरीड पर्सन हो या फिर आप कोई भी काम नहीं करते हो, अनएम्प्लॉयड हो, अदर कुछ भी है तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर दोगे। और मंथली जो भी इनकम है, यहाँ पर अब हमें अपना जो मंथली इनकम का जो स्लैब है कई सारे दिखाए गए हैं, जो भी कैटेगरी में आप आते हो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो अगला पेज आता है बैंक डिटेल्स का, जिसमें कि सबसे पहले तो आपका जो भी बैंक में खाता है उस बैंक का जो नेम है इस लिस्ट में सेलेक्ट करना है। ध्यान रखना है ये जो बैंक आप सेलेक्ट कर रहे हो इसी बैंक में आप सभी के जो पैसे हैं, loan का जो अमाउंट है वो डिसबर्स किया जाएगा। तो ध्यान से ये सारी डिटेल्स आपको फिल करना है और यहाँ पर अपना जो बैंक अकाउंट नंबर है उसे आप फिल करोगे, देन आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे। अब इतना जैसे मैंने किया है तो आप देखोगे ग्रो विद ब्रांच, यहाँ पर एक मैसेज आया है जिसमें कि बताया गया है कि आप जो भी यहाँ पर loan लोगे उनको अगर टाइमली आप पेमेंट करोगे तो यहाँ पर आप सभी लोग ग्रो करोगे, आपका जो loan अमाउंट यहाँ पर जारी किया जाएगा उससे ज़्यादा loan अमाउंट नेक्स्ट टाइम आपको ऑफर किया जा सकता है। तो ध्यान रखना है कि loan का जो पेमेंट आप है, जो भी आप loan ले रहे हो टाइमली आप करो, जिससे कि आपका सिविल भी अच्छा मेंटेन होगा और यहाँ पर आप सभी लोग अच्छे लिमिट का जो loan है वो भी अगली बार ले पाओगे। तो कंटिन्यू करेंगे और इसके बाद में सेलेक्ट loan टर्म का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देखोगे कि कई सारे स्लैब दिखाए गए हैं, कितने ड्यूरेशन के लिए आप loan लेना चाहते हो। जैसे कि आप केवल 30 दिनों के अंदर ही ये जो loan का अमाउंट है अगर आप पेमेंट कर दोगे तो देखोगे केवल एटीन रुपीज़ का जो है आपको केवल इंटरेस्ट पे करना होगा। और वहीं अगर आप इसको डबल कर देते हो, 62 डेज तक अपने पास पैसे रखते हो तो यहाँ पर आप सभी को रीपेमेंट में कितना पैसा देना होगा, जैसे कि पाँच सौ चौंतीस रुपए आप सभी को पेमेंट करने होंगे, जिसमें कि दो ईएमआई आप सभी की बन जाएंगे, यानी यानी कि two sixty seven rupees per month आप सभी को पेमेंट करना होगा अगर आप दो महीने के लिए loan लेते हो। और इससे ज़्यादा की ईएमआई इसमें बनने का कोई तुक नहीं है, क्योंकि इतना छोटा अमाउंट का loan है। थर्टी वन डेज वाला जो ऑप्शन है सेलेक्ट करते हैं, फुल पेमेंट हम कर देंगे एक महीने बाद, तो इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगला जो पेज आता है जिसमें कि हमें अपना जो बैंक अकाउंट है वो सेलेक्ट करना है, जिस भी बैंक खाते में जो पैसे हैं वो हम ट्रांसफर करना चाहते हैं। तो यहाँ पर यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का जो खाता हमने इससे पहले साइन अप करते समय जोड़ा था उसे हम सेलेक्ट कर लेंगे और अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। Then आप सभी के सामने यूजर जो लोन एग्रीमेंट फॉर्म है वो आ जाता है, जिसमें कि जो भी टर्म एंड कंडीशन आप सभी को दी गई है, loan का जो अमाउंट है, कितना loan के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, कितना आपके बैंक अकाउंट में डिसबर्स किया जाएगा, जीएसटी वगैरह क्या चार्ज उस पर लग रहे हैं, वो सारी चीजें यहाँ पर दिखाई गई हैं। हालांकि यहाँ पर देखा जाए कि यहाँ पर फिफ्टी टू रुपीज का जो अमाउंट है वो जीएसटी वगैरह चार्जेस लग जाते हैं, गवर्नमेंट इस पर चार्जेस लगाती है, तो वो आपको पे करना होगा। जिसमें कि नेट जो आप सभी के अकाउंट में पैसे डिसबर्स किए जाएंगे फोर हंड्रेड फोर्टी एट रुपीज आप सभी के बैंक खाते में आएंगे। तो इस चीज़ का आप सभी को ध्यान रखना है, जब इमरजेंसी हो तभी इस एप्लीकेशन के थ्रू आपको loan लेना है, क्योंकि यहाँ पर चार्जेस कुछ ज़्यादा लग रहे हैं मुझे जहाँ तक लग रहा है। तो यहाँ पर loan के लिए अप्लाई करने के लिए आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने के लिए इस ऑप्शन पे क्लिक करना है, एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो इतना करते ही आप देखोगे कि हमारे loan की जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुकी है। विद इन ट्वेल्व आवर्स के अंदर हमारे बैंक अकाउंट में जो अमाउंट है वो डिसबर्स कर दिया जाएगा, जिसमें कि अब ये एप्लीकेशन जो दी गई है इसी एप्लीकेशन के अंदर जब भी आपको अपने loan का जो रिपेमेंट करना है तो वो आप इसी एप्लीकेशन में दोबारा से आओगे तो जो भी आउटस्टैंडिंग अमाउंट होगा उसको आप दोबारा से पेमेंट कर सकते हो। आप ऑटो जो ईएमआई डेबिट होती हैं वो भी आप फीचर चाहो तो अपना अकाउंट से इनेबल कर सकते हो, जिससे कि आपके loan की जो ईएमआई होगी ऑटोमेटिक आपके बैंक अकाउंट से डेबिट हो जाएगी। बाकी अगर आप मैनुअली करना चाहते हो तो वो भी आप खुद से ही ये काम कर सकते हो। कभी भी आप रिपेमेंट की डेट पर आकर के वो जो भुगतान है खुद से ही कर सकते हो। तो देखा आपने, इस तरीके से आप अपने Aadhaar Card पर ऑनलाइन अप्लाई करके loan ले सकते हो। हालांकि यहाँ पर आपको केवल पचास हजार रुपए तक जो loan है वही ऑफर किए जाते हैं। इससे बड़ा अगर आपको loan चाहिए तो कई सारे वीडियोस मैंने इससे पहले बना रखे हैं, तो उसमें आप सभी को कुछ डॉक्यूमेंट देने की जरूरत होती है। अब यहाँ पर एक personal loan था जिसमें कि आपको कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने की जरूरत नहीं पड़ी है। अब यहाँ पर एक personal loan था जिसमें कि आप लोग समझते हैं कि कोई आप सभी से बैंक मेजर डॉक्यूमेंट डिमांड नहीं कर रहा, जिसकी वजह से आपको कम लिमिट का जो है loan यहाँ पर ऑफर किया जाता है। बड़ा loan चाहिए तो उससे वीडियो पहले ही मैंने बना रखे हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा। बाकी आज का वीडियो आप सभी को कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। इसी तरीके के और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हम मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।